नमस्कार दोस्तों, Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर एक पीडीएफ है, एक डेटा है जो यहाँ पर वायरल हो रहा है, उसके बारे में आपको पूरी सच्चाई बताऊंगा। इसमें दोस्तों रेलवे के सभी आरआरसी जो हैं उनकी ज्वाइनिंग की जो प्रोसेस है और DV मेडिकल सबके बारे में बता रखा है कि भाई कब तक इनकी ज्वाइनिंग प्रोसेस है वहाँ पर समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों सब कुछ यहाँ पर क्लियर है। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आप दोस्तों देखेंगे तो ये आपके साउथ ईस्टर्न रेलवे की तरफ से ये जो नोटिस है यहाँ पर जारी किया गया था। नोटिस जारी नहीं है, एक इंटरनल आदेश है जो दोस्तों 21/12/2022 को यहाँ पर भेजा गया था। और आप देख सकते हैं ये कहाँ से भेजा गया था, office of the principal chief medical director जो है, यानी कि आप बोल सकते हैं रेलवे जो हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे आपका मेडिकल एग्जाम होते हैं ना, उसका जो डायरेक्टर होता है, या आप बोल सकते हैं उसका जो चीफ मेडिकल डायरेक्टर होता है, उसने दोस्तों यहाँ पर ये लेटर भेजा है। और ये भेजा किसको है वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, the medical director C H G R C C M S K G P, यानी कि जो रेलवे की छोटी छोटी इकाई है ना, छोटी छोटी, इनको दोस्तों यहाँ पर भेजा है। तो यहाँ पे देखिए ये ऑर्डर नंबर है और ये डेट है, यानी कि ये ऑफिशियल लेटर है लेकिन थोड़ा पुराना है, लेकिन अपने काम का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सब्जेक्ट देखिए, allocation for doing medical examination for empanelment and appointment of level one C N R R C one दो हज़ार उन्नीस। तो यहाँ पर बोल रखा है कि भाई जो RRC Group D की भर्ती है सी एन नंबर दो हज़ार उन्नीस के तहत, तो उसका हमको मेडिकल एग्जाम कराना है क्योंकि उन्हें पैनल में डालना है और उनकी अपॉइंटमेंट करानी है उसके लिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे दोस्तों बोल रखा है enclosed please find hereby a copy of timeline for empanelment and appointment of level 1 uh, candidate uh, C N R R C zero one two thousand nineteen, whereas it is mentioned that South East, uh, Eastern Railway has to conduct medical examination of 4914. यहाँ पे दोस्तों बोल रखा है कि आपको नीचे एक, uh, पीडीएफ दी गई है जिसमें डेटा दिया गया है, तो उसके अनुसार RRC C N number zero one दो हज़ार उन्नीस जो है, है ना, उसमें दोस्तों RRC southern, southern eastern railway है, साउथ ईस्टर्न रेलवे एसईआर, उसे दोस्तों 4914 कैंडिडेट का यहाँ पर क्या करवाना है, मेडिकल करवाना है। और उसमें एक टाइमलाइन दी है, उस टाइमलाइन को फॉलो करना है। और उस टाइमलाइन के अनुसार दोस्तों 15 फरवरी से और 28 फरवरी के बीच ये जो कैंडिडेट है 4914, उनका आपको मेडिकल एग्जाम करवाना है। और आगे बोला गया है it is decided the medical examination will be conducted at the hospital from fifteenth of February 2023, covering the following number of candidate, candidate daily against their names. तो यहाँ पे बोल रखा है कि भाई आपको 15 फरवरी 2023 से मेडिकल एग्जाम शुरू कर देना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये दोस्तों रेलवे के हॉस्पिटल है, 7 हॉस्पिटल है रेलवे के जहाँ पर आपका होने वाला है। और यहाँ पर बता भी रखा है भाई कितने कैंडिडेट पर डे लिए जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये वाले हॉस्पिटल बड़े हैं इसलिए डेली 100 कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है। ये थोड़े, अ, मीडियम साइज के हैं, है ना, वहाँ पे कर्मचारियों का और सब चीज़ें, इसलिए थोड़े कम कैंडिडेट। जबकि ये दो छोटे हॉस्पिटल हैं इसलिए वहाँ पे दोस्तों कम कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है। और यहाँ पे आप देखिए the necessary Infrastructure, man power and logistic must be made avail, available at the earliest in the hospital. तो जो भी मैन पावर की ज़रूरत है, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है, वो दोस्तों हॉस्पिटल में पहले से आप व्यवस्था कर लीजिए, ताकि जो दिए गए टाइमलाइन है उसमें दोस्तों यहाँ पर रेलवे जो है अपने कैंडिडेट का यहाँ पर अपना प्रोसेस कर सके। तो यहाँ पर आप देखिए पूरे जो आरआरसी उनका डेटा यहाँ पर है। पहले हम देख लेते हैं एक एक आरआरसी को, लेकिन यहाँ पर देखिए सब कुछ आपको बता रखा है। देखो बिल्कुल डेटा मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ गड़बड़ी है और क्या सही है। इसमें देखिए जो वैकेंसी है बिल्कुल सही है, पूरी पूरी वैकेंसी की टेबल है एकदम सही है। अब यहाँ पे देखिए पहला आपको कॉलम दे रखा है कि भाई पीईटी का रिजल्ट कब तक आ जाएगा। तो यहाँ पर देखो उन्होंने एक टाइमलाइन रखी गई है। आप ये मत देखना कि भाई ये डेट है, डेट नहीं है, यहाँ पर बोला कि ये टाइमलाइन है, मतलब इसके अंदर अंदर करना है। और बिल्कुल आपने देखा होगा इकतीस दिसंबर से पहले आपका, आपका रिजल्ट आ गया था पीईटी का, तो पहला बिल्कुल सही है। दूसरा बोला था कि भाई जो पीईटी है वो आपके 15 जनवरी से शुरू हो जाएगा, तो बिल्कुल सही है, 15 जनवरी से मैक्सिमम आरआरसी के जो पीईटी है वो यहाँ पर शुरू हो गए थे। और कब आपका पीईटी खत्म हो जाएगा वो भी आप देख लीजिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे पीईटी का इन्होंने रखा था कब तक हम खत्म कर लेंगे, तो आप देखिए इन्होंने टारगेट रखा था यहाँ पे देखिए कि भाई सभी आरआरसी का ये रहा टारगेट। इसमें देखिए मैं आरआरसी जयपुर का आपको बताऊँ तो आरआरसी जयपुर की ये वैकेंसी है पाँच हज़ार दो सौ उनचास, और यहाँ पर देखिए जो सोलह से लेके और इक्कीस तक इनका चला था पीईटी। और देखिए इन्होंने टारगेट रखा था कि हम 15 जनवरी शुरू करेंगे, बिल्कुल 16 से इन्होंने शुरू कर दिया और ख़त्म करना था 22 तक, तो इन्होंने पहले ही ख़त्म कर दिया, मतलब 16 से लेके 21 तक ख़त्म कर दिया। तो बिल्कुल टाइम लाइन के अंदर इन्होंने काम किया है। हो सकता है कि एक दो आरआरसी है इस टाइम लाइन के अनुरूप काम नहीं कर रही है, कोई दिक्कत नहीं। देखो टाइम लाइन रखी कि भी इसके अंदर काम करना है, थोड़ा आगे पीछे हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कितने कैंडिडेट को पीईटी के लिए बुलाया गया था। इन्होंने दोस्तों क्या किया, थोड़ी सी गड़बड़ी कर दी है, इन वैकेंसी को डायरेक्ट तीन, तीन से गुना कर दिया। आप देखेंगे तो जैसे एन डब्ल्यू आर का मैं दिखाऊं तो इन्होंने डायरेक्ट ही तीन से मल्टीप्लाई कर दिया, जबकि एक्चुअल में जो कैंडिडेट बुलाए गए थे ना उनमें दोस्तों आपने देखा होगा कि अप्रेंटिस वालों को नहीं बुलाया गया था। इस वजह से दोस्तों यहाँ पर ये जो संख्या है ना ये थोड़ी गड़बड़ है, इन्होंने उस समय कैलकुलेशन में गड़बड़ कर दी, लेकिन जो डेटा है ना वो बिल्कुल प्रॉपर है, है ना। तो यहाँ पर इन्होंने ये गड़बड़ कर दी, पूरा पूरा तीन गुना ले लिए, जबकि एक्स सर्विसमैन वालों को बाद में छूट दी गई थी। आपने देखा होगा वो एक्स सर्विसमैन नहीं, अप्रेंटिस वालों को छूट दी गई थी कि भाई अप्रेंटिस वालों से हम नहीं करवाएंगे और जो विकलांग है उनसे भी दोस्तों हम नहीं करवाएंगे। तो ये चीज़ है। अब आगे देखिए, आगे दोस्तों यहाँ पर देखें और क्या चीज़ें रखी है। तो यहाँ पर इन्होंने दोस्तों DV का भी यहाँ पर दे रखा है। देखो रिजल्ट कब तक आ जाएगा, रिजल्ट ऑफ पीईटी, यानी दोस्तों पीईटी का रिजल्ट कब आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी आरआरसी का पीईटी के रिजल्ट के बारे में बता रखा है कि जो पीईटी का रिजल्ट और DV के लिए जो कट ऑफ जारी होगी, DV के लिए कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, उसकी डेट आप देख सकते हैं ये रही। ये देखो टेंटेटिव डेट है, इसका मतलब ये नहीं कि 100% सही है। देखो जब आपके आरआरसी के ऊपर नोटिस आएगा ना तब आपको 100% मानना है। मतलब ये क्या है, ये एक टाइमलाइन है, मतलब यहाँ तक तो आपका आ ही जाएगा, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जैसे मैं एन डब्ल्यू आर की बात करूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये रही, यानी कि भाई 15 फरवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और 15 फरवरी में आपको टाइम मिलेगा प्रॉपर डॉक्यूमेंट बनवाने के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आपका DV जो है वो आप देखेंगे तो 28 फरवरी से शुरू हो जाएगा, यानी कि आपको अप्रॉक्स 12-13 दिन मिलेंगे जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो बनवाने के लिए, और इतने सफिशिएंट होते हैं, आपको अलग से कोई डॉक्यूमेंट ज़्यादा बनवाने की जरूरत नहीं पड़ती है। और यहाँ पे आप देखेंगे कॉल लेटर कब डाउनलोड कर सकते हैं, तो कॉल लेटर आपको पता है कि भाई जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं ये रहा target of completion of the DV. तो DV जो है आपका शुरू यहाँ हो जाएगा और ये खत्म हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ ये आपका पैनल का है, पैनल के पैनल डालने का है कि पैनल कब डलेगा। और दोस्तों पैनल जो है ये टारगेट रहा सबका। और अब एन डब्ल्यू आर की बात करें तो एन डब्ल्यू आर में टारगेट दोस्तों ये रहा 15 मार्च का टारगेट है कि 15 मार्च तक आपका पैनल यहाँ पर डाल दिया जाएगा। और ज्वाइनिंग जो है कब हो जाएगी, तो ज्वाइनिंग की दोस्तों थर्टी फर्स्ट मार्च यानी कि इकतीस मार्च तक आपकी ज्वाइनिंग करा दी जाएगी। और यहाँ पर ये वापस सीटें आपको दर्शाई गई है, यानी कि दोस्तों ये इन्होंने एक टाइमलाइन रखी गई है कि इस टाइमलाइन तक हम आपकी ज्वाइनिंग की प्रोसेस करवा देंगे। और इसमें देखिए जो आपकी टाइमलाइन है मैक्सिमम आप देख सकते हैं अप्रैल 15 अप्रैल जो है दोस्तों इन्होंने रखी गई है, 15 अप्रैल तक आपकी ज्वाइनिंग है सभी आरआरसी की करवा दी जाएगी। देखिए दोस्तों मैं आपको अगेन यही कहना चाहूँगा, अभी ये टेंटेटिव डेटा है लेकिन इसमें काफ़ी हद तक सच्चाई है। तो जब आपका आरआरसी का भी नोटिस आने वाला है रिजल्ट का, तो उस समय उसको आप 100% मानिएगा। फिर भी मेरे को डेटा मिला था तो मैंने सोचा आप तक ये पहुँचा दूँ। बाकी दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।